ऐसे जब 20 साल पहले मैं खड़ा हुआ था ऐसे किसी ऑफिस में जाके तो मुझसे पूछा गया था कि क्या है किसी डिरेक्टर के एसिस्टेंट ने पूछा था क्या है मैंने क्या एक्टर है बुले दिखने से तो लगते नहीं हो एक्टर हो तो क्या होता था कि इंडिस्ट्री चले गए था ऐसा ऐसा समझता था वो और शिप्रम ये आपको यकिन दिलाना चाहता हूं इस चीज का कि मेरे खुद के रिष्टेदारों ने भी जब मैंने उनसे इच्छा जाहरी की कि मैं एक्टर बनना चाहता हूं तो उन्होंने भी मुझे डी-मॉरालाइज किया कि पहले शकल तो देख ले अपने कि पांच फूट का छोटा पतला दूबला सा आदमी काला कलूटा मुझे खूद को पता नहीं था कि इंडिस्टी में मेरा क्या हाल होगा बट एक जित थी एक जित थी और हजारों लाखों मलब सालों साल से इंडिस्टी में सिर्व यही चलन था कि एक्टर तो हीरो तो जो है ऐसा होता है लेकिन सब और सिचुएशन के बावजूद भी गये लेकिन एक चीज मेरे दिमाग में थी कि जो सब करने वो नहीं करना है तो अलग क्या करूं अलग क्या होना चाहिए उसके लिए ट्रेनिंग की ज़रूरत थी जो मैंने नेश प्रेसनालिटी में अगर मैं लोगों को इंप्रेस करना चाहता हो उसके लिए एजुकेशन की बहुत जरूरत है या जो भी आप काम कर रहे हो उसमें क्राफ उसका एक्सपर्ट होना बहुत जरूरी होता है ऐसे हवा मेंने के जैसा पहले होता था तो तो बहुत खुबसूर में मैं पहुंच गया मुंबई मुंबई पहुंचने के बाद जब हम किसी ओफिस में जाते थे इससे पहले चलन नहीं था बिल्कुल भी हम लोग गये जैसे मैंने बताया कि ऑफिस में खड़ोगे भाई हम एक्टर है काम दोगे क्या तुमने पहले हुलिया तो देख अपन कि पतला दुबला सहां मरיयल सहां कि कभी यह इस तरह के लोग अक्टर भी बन सकते हैं ईयरो भी बन सकते हैं स्टार भी बन सकते हैं ऐसा चलन था ही नहीं मैं कॉण्फिडेंड था विगोज ऑफ माय ट्रेनिंग मैंने ट्रेनिंग लिए तीप और अपनी क्राफ दिदॆ त और इस चीज़ का सिर्फ confidence था मुझे कि आज नी तो कल कल नहीं तो परसो या 10 साल या 20 साल या 30 साल 30 साल के बाद नंबर जरूर आएगा मेरा मैंने मैंने कभी भी अपने को टार्गेट नहीं किया टार्गेट नहीं दिया मैंने कि अगर दो साल ट्राय करके देखता हूं उसमें अगर हो गया तो ठीक है वरना कोई दूसरा फिल्ड अपना लूगा ऐसा कभी नहीं जिस चीज का पैशन होता है जजबा होता है अगर आप दिल से चालो न तो पूरी दुनिया जोग जाती है उसके उपर उसको पूरा करने के लिए पूरी काइनात एक हो जाती है कि इस आदमी की जिद के आगे जुकना पड़ेगा और पूरी दुनिया जुकती है आपकी जिद के आगे लेकिन आपको जिद्धी होना पड़ता है आपको बहुत सारे सेक्रिफाइज भी करने पड़ते हैं क्योंकि ये आपने चाहा है परिक्षा देनी पड़ती है आपको जितना बड़ा इमतहान होगा उतनी बड़ी परिक्षा भी देनी पड़ेगी आसान काम नहीं है छोटे छोटे टार्गेट बनाएंगे तो छोटों में निप्टारा हो जाएगा हमेशा अपने आपको टार्गेट बड़ा दो तो उसके लिए उसके लिए कि हमेशा अपने आपको अनकंफर्ट जोन में डालो कि जो पॉसिबल जो इंपॉसिबल है उसको पॉसिबल करने की शिदत पैशन आपके अंदर होने चाहिए वो हो जाता है आज जो दुनिया में इतने सारे एक्सपरिमेंट हुए हैं यह सिफ इसी बिना पर हुए है पागलपन के जरीये ही हुए हैं इसारे एक्सपरिमेंट कि 이 commune किसंगा कि जब आप experiment करते हैं तो failure भी होते हैं कि बाई falei फेलियर होते हैं कोई एक experiment करने के लिए को एक चीज करने के लिए बहुत बार हमने भी जहला है बहुत बार failure हुए हम लोग लेकिन अटस्थे हमें इतने सारे जब फैलियर होने से इतने तरीके पता चले कि इन तरीकों से सकसे नहीं मिल सकती। इडिसन ने में जब बल्ब का विष्कार किया तो 100 Boss Experiment किये अपनी जिन्दगी में सोब आरosa environment करने के बाद जब उसको पता चला किने के फार्मुला वह यह था बल्ब बनाने कर तो एट लिस्ट उसको ये उसके साथ साथ उसको ये भी पता चला कि सो जो तरीके हैं सो तरीकों से बल्ब नहीं बनता ये भी पता चला उन फेलियर्स में उसको जब हम लोग मुंबई आये तो हमें मालूम था हमारे पास प्रिसनेलिटी नहीं है हमारे पास बैक नहीं है यह हमारे फादर दादा परदादा तो फिल्म डिस्टी में है नहीं हम ही है तो हमें क्या करने चाहिए इसलिए लोगों के बीच में घुसे रहते थे आम लोगों के बीच में घुसे रहते थे उनका एक्सपिरियंस सुनते थे उनको अबसर्ब करते थ तो आई थिंग मेरे पास 15 साल तक 10 साल 10-12 साल तक कोई काम नहीं था जैसे आपने बताया कि बहुत ही 10-10 सेकंड के रोल करके घरमा आके बढ़ जा तो पूरे साल का खाली बैटे रहते थे हम लोग लेकिन एक चीज थी कि लोगों के बीच में रहते थे लोगों के बीच में र लेकिन एक्टिंग सिर्फ एकी तरीके से होती है हमारे हां तो मुझे लगा यार मैं तो ट्रेंड भी हूँ मुझे अपनी आर्ट भी आती है और हजारों लोगों को मैं अब्सर्व कर रहा हूँ तो यह तो सबसे अच्छा सूत रहे है इस से तो मैं बहुत कुछ कर है है तो जब यह सुद्व पता चला मुझे के अब में जो हाजारों लोगों को मैंने अब्सर्व किया है आप जब्भी मुझे को रोल मिलेगा उनी में से वो एक इंसान हो कि उसी में ठाकरे बाड़ा साब ठाकर होंगे उसी में मंटो होगा उसी में गणेश गायतूंडे ह होगा उसी में फैजल खान होगा उसी में माजूमदार साथ होंगे तो इस तरह के ये कब हुआ जब मैंने लोगों हमने लोगों को अब्ज़र्व करना शुरू किया लोगों के बीच में रहें मैं 15 साल के बाद जो मेरी लाइफ थी जिसमें खाने तक को अब फॉर्चुनेट अपने आपको समझने लगा था कि थांक गॉड कि मुझे ऐसे ऐसे लोगों के बीच में मुझे रहने का मौपा मिला करे अब करे अब करे अब करे अब